अस्थमा केयर सिरप, और जैसा कि नाम है अस्थमा केयर सिरप, ये हेल्प करेगा अस्थमा की PROBLEM से बचाने में, उसके साथ साथ करेगा बेहतरीन लंग्स का डिटॉक्सिफिकेशन और रिजुविनेशन। तो अगर बात करें हम अस्थमा का, अस्थमा क्या होता है? जब भी हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर, यानी जो हमारे हवा के पैसेज का रास्ता है, उसमें जो नली है उसमें या तो आ जाए सिकुड़न या आ जाए स्वेलिंग या बने ज्यादा म्यूकस, तो हो जाता है अस्थमा का PROBLEM. और जब किसी को होता है अस्थमा उसमें क्या होता है, उसमें कफिंग बहुत ज्यादा आती है सीने से सरसराहट की आवाज और सांस लेने में होते हैं काफी दिक्कतें। और अस्थमा होता है माइनर या मेजर, और अगर इसको कंट्रोल ना किया जाए तो इससे पूरा बॉडी का हेल्थ डिस्टर्ब हो जाता है। तो बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जब किसी को होता है अस्थमा तो उसको सांस लेने में दिक्कत होती है, चेस्ट में पेन होता है, खांसी ज्यादा होती है और आती है घरघराहट की आवाज। तो अगर आप चाहते हैं अस्थमा से बेहतर तरीके से लड़ना, उसको करना कंट्रोल, तो उसके लिए आप ले सकते हैं, रिकमेंड कर सकते हैं KEVA asthma care syrup. Asthma care syrup एक ऐसा बेहतरीन 100% नेचुरल और हर्बल प्रोडक्ट है जो हेल्प करेगा हर प्रकार के रेस्पिरेटरी PROBLEM से छुटकारा पाने में, चाहे वो हो अस्थमा या ब्रोंकाइटिस या कॉमन कफ, कोल्ड और फ्लू। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपका जो एयर पैसेज है वो बने नॉर्मल, तो उसको नॉर्मल करने में भी हेल्प करेगा KEVA अस्थमा केयर सिरप। अगर बात करें हम इसके शानदार कंपोजिशन का, तो इसमें आपको मिलेगा हर 10 ml में होता है 250 मिलीग्राम सौंठ, 250 मिलीग्राम मुलेठी, 250 मिलीग्राम तुलसी, 250 मिलीग्राम अड़ूसा, 125 मिलीग्राम तेजपत्रा, 125 मिलीग्राम नौशदर और मिलता है आपको 62.2 मिलीग्राम लौंग एक्सट्रैक्ट। और जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे, यूज करेंगे, तो इससे आपको क्या क्या लाभ मिलेंगे। सबसे पहले ये ईज करेगा अस्थमा के सिम्टम को, जो भी है अस्थमा संबंधी समस्या उनको ये कंट्रोल करने में हेल्प करेगा। उसके साथ साथ ये सपोर्ट करेगा हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को, ताकि हमारे बॉडी में जो हवा का पैसेज है वो रहे नॉर्मल और मिले हमारे लंग्स को बेहतरीन सपोर्ट। उसके अलावा ये हेल्प करेगा लंग्स को करने में डिटॉक्सिफाई और रिजुविनेट, ताकि उनका जो फंक्शन है वो बने और ज्यादा बेहतर। और अगर किसी को हो जाता है लंग्स इन्फेक्शन तो बॉडी में अनेकों PROBLEM और बढ़ जाती है। और अगर रहता है बेटर लंग फंक्शन तो बॉडी रहती है ज्यादा हेल्दी, ज्यादा एक्टिव। उसके अलावा ये बचाएगा अस्थमा के अटैक से, कम करेगा अस्थमा के होने की संभावना को और बहुत शानदार तरीके से काम करेगा एक्यूट और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस PROBLEM में, ताकि आपको मिले बेहतरीन रेस्पिरेटरी हेल्थ। उसके अलावा इसके इस्तेमाल से आपका लंग्स का फंक्शन बेहतर होगा और मिलेगा आपकी इम्यूनिटी को शानदार मजबूती। उसके अलावा इसके इस्तेमाल से जो भी है हमारी मसल्स जो आती है ब्रीथिंग पैसेज में, वो बनेंगी और ज्यादा मजबूत और ज्यादा स्ट्रॉन्ग, जिससे हमारी जो मसल्स है उनमें नैरोनेस या स्वेलिंग नहीं आएगा और हम बचे रहेंगे अस्थमा के PROBLEM से। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका रेस्पिरेटरी हेल्थ बेहतर है, आपको bronchitis, asthma, common cough, cold की समस्या ना हो और मिले आपके लंग्स को बेहतरीन प्रोटेक्शन, तो इसके लिए आप यूज कर सकते हैं, रेकमेंड कर सकते हैं KEVA अस्थमा केयर सिरप। अब बात आती है डोसेज का, तो इसके लिए आपको देना पड़ेगा 2 से 3 चम्मच, मतलब 20 से 30 ml KEVA asthma care syrup दिन में 2 से 3 बार सुबह शाम खाना खाने के बाद आप इसका अगर यूज करेंगे तो मिलेगा आपको शानदार बेहतरीन रेस्पिरेटरी हेल्थ। तो ये था।